हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंट्स आज मैं आपको अलग तरह से फंदे डालना सिखाऊंगी जूंकि मोटे मोटे से फंदे होएंगे तो इसके लिए आपको क्या करना है यह देखिए इस धागे को यह थो धागा है इसको हमने फोर बार सरज फोल्ड् already फोल्ड्र करना है यह से एक यहां तक होग्या यह एक बार उसके बाद यह तक यह फोल्ड हूंद है वह एक बारी और फूल्ड करना है आपने इस तरह ये तीन धागे होगे हैं इसके बाद एक बारी और आपने फूल्ड करना है ऐसे जहां से इधर से बराबर होना चाहिए और ये इस तरह से ठीक है अब यहां पर यहां पर डबल फूल्ड हुए हुए दो यहां पर हमने इस तरह स्लाइल ले लेनी है देखें इस तरह ले लेनी आपने फिर इस तरह गुमादैना ऐसे इस तरह गुमादीया है मैंने यापने इससे दी इस तरह है और इसको मै ने इस तरह गुमा दिया है वन और ये एक वारी और चीक है उसके बाद धागे अलग लग कर देने दो धागे ये तो धागे ये पकड़ लिया आपने है अच्छासे से हुग ये ये दूर है चार धागे ये ये पहले ऐसी लेना है फिर इसी लिए आगे में ऐसे लेपेड़ देना आगे से और फिर इसको इसमें से निकालके इस तरह खिच देना अच्छे से ठीक है इस तरह खिच दिया देखिए फिर से देखिए ये ऐसे करना है और ये वाला थाका इस तरह से ले लेना है फिर ये इसको इसके उपर से निकालके इस तरह ख देना ठीक है ऐसी फिर ऐसी देनी ये इसके उपर से निकाल देना इस तरह से आपका लगानाष से देनी बिल्लाइ करें थी देना थिर तरह से उपर से उपजनी इसके येशने जISTे तरह से निकाल देना थेना देना उक ङांप posé समय क्याया है, आपका तरह से देना एकmed ठेकें आछानाँ कर दोता देना देनाम ड़imana जहां भीकाल जा दोते हैं एस फिर बहुत ही एजी है बस इसको ऐसे करना है और ये इस तरह से करना है और फिर ये इसके उपर से इस तरह निकाल देने है ऐसे फिर ऐसे गुमा देना है और ये वाला इसमें से इस तरह निकाल देना है ठीक है फिर से एक वार यह और करते हैं ऐसे और फिर ये इस तरह से और ये इसमें से इस तरह निकाल देना है ये दिखिए मूटे मूटे से फंदे दल गये अब दिखिए इसमें आगे क्या करना है अब इससे बूंदे ना आ आपने ये फंदे ये दिखिए चारो फंदे चार धागेे यह ये ये चारो धागे एक साथ आपने पुंदे इस तरह लेके ये वाला सिंगल धागा इससे ऐसे बुन देना है ठीक है ऐसे बुन दिया अब नेक्स्ट क्या करना है ये धागा लेके ये इस पर ऐसे डाल देना है ठीक है फिर से इस तरह लेके ये इस तरह बुन दिया फिर से इस तरह डार दिया इस तरह से से बुन दूए तरह बुन दिया इस तरह बुन दिया अबसे पर दो रह बुन दिया ऑगा करना है ये इस तरह देना है झाल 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 यह बहुत ही इजी है किते मूटे मूटे से फंदे दिख रहे हैं झाल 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 यह देखिए कितने अच्छा मोटे मोटे से पंदे दिख रहे है यह है ना फ्रेंट्स तो अपने नेक्स प्रोजेक्ट में इन्हें जुरू ट्राइ किजिएगा फ्रेंट्स बहुत ही सुंदर बहुत ही अच्छे से लगेंगे यह ओके फ्रेंट्स तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं फिर नई और अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू क्यूँ थैंक प्रेंट्स बहुत हैं तो